Good evening class. I hope you all are doing good. So आज हम Edu Gurukul पे एक नई लेक्चर सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं ऑन द एंशिएंट हिस्ट्री। तो जैसे कि आपको ये पता ही है कि हमारा जो ये Edu Gurukul इनिशिएटिव है, तो ये एक नोबल थिंकिंग के स्टार्ट जो स्टार्ट किया गया है, तो वो नोबल थिंकिंग क्या थी? डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन। तो वो नोबल थिंकिंग है डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन। तो उसी एक एजेंडा को आगे लेकर मैं जो उस एजेंडा को आगे लेकर हम जो आगे लेके जाना चाहते हैं, तो उसी के बेसिस पे हमने एक नई लेक्चर सीरीज को स्टार्ट कर रहे हैं एंशिएंट हिस्ट्री। तो गाइस, जो एंशिएंट हिस्ट्री है तो, तो बहुत ही ट्रिकी सब्जेक्ट है इन द UPSC प्रेपरेशन। तो पहले तो हम देखते हैं, तो आज इस लेक्चर में हम देखेंगे introduction, strategy, books list, syllabus, तो ये सब चीज़ें आज हम इसको डिस्कस करेंगे। तो पहले तो जो UPSC में हिस्ट्री का क्या रोल है, जैसे कि आपको पता है जो UPSC में हिस्ट्री है वो पांच तरह की है, एंशिएंट, मिडिएवल, मॉडर्न, फिर वर्ल्ड हिस्ट्री, फिर हिस्ट्री आफ्टर इंडिपेंडेंस, और इसी के साथ पैरेलल में एक है आर्ट एंड कल्चर। और इसमें से आपको क्वेश्चन आते हैं प्री एंड मेंस में, और जो हिस्ट्री आती है जीएस पेपर वन मेंस में। तो ये हिस्ट्री का ये रोल है। तो ये हम पहले आज हम इसको एंशिएंट हिस्ट्री को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो अब आप पूछोगे भी जो एंशिएंट हिस्ट्री का रोल UPSC प्रेपरेशन में कहाँ कहाँ है, तो जैसे कि मैंने बताया prelims में तो आपको इसके क्वेश्चन आते हैं, मेंस में भी आपको क्वेश्चन आते हैं जीएस पेपर वन में। अपार्ट फ्रॉम दिस आपको जो हेल्प करता है एथिक्स के पेपर में, आपको हेल्प करता है एसे में, क्योंकि जब आप एसे लिखते हो तो समटाइम ना किसी टॉपिक का आपको हिस्टोरिकल हिस्ट्री में जाना पड़ता है। सपोज करो अर्बनाइजेशन पे आप एसे लिख रहे हो, तो जब आप अर्बनाइजेशन पे एसे लिखोगे, एक अच्छा एसे वही होता है जो कि टेम्पोरल, टेम्पोरल मतलब क्या होता है, टाइम लाइन पे एक लिखा जाए। तो जब सपोज करो आप एक अर्बनाइजेशन पे एसे लिख रहे हो, तो अगर आप वहां पे इंडस वैली सिविलाइजेशन को मेंशन कर रहे हो तो that will give you your essay historical perspective also. तो वहां पे भी एंशिएंट हिस्ट्री बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है।
Apart from this your optional, ये कई ऑप्शन सब्जेक्ट में भी हिस्ट्री आपको काफ़ी यूजफुल होती है। जैसे कि मेरा ऑप्शन Sociology है, तो कई ऐसे थीम्स हैं जैसे रो, रोल ऑफ वुमेन, तो वुमेन का रोल क्या था हिस्ट्री में, मॉडर्न हिस्ट्री में, तो ये सब चीज़ें तो मेरे को जो यूपीएस जो मेरा optional की प्रेपरेशन है उसमें भी इसने काफ़ी हेल्प किया। तो I hope आपको पता चल गया होगा एंशिएंट हिस्ट्री क्यों पढ़ना है हमने। तो अब एंशिएंट हिस्ट्री का सबसे जो एक सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूजिंग चीज़ है भी बुक कौन सी होनी चाहिए, तो बुक कौन सी होनी चाहिए, तो जो जो बुक है जो आप R S Sharma India's ancient past, तो लेकिन आप कहोगे सर मार्केट में तो बहुत सारी बुक्स हैं, तो हम कैसे यकीन माने भी ये बुक सबसे अच्छी है। वैसे तो ये अच्छी है क्योंकि इतने रिव्यू रेटिंग्स हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस एक और वैलिडेशन है, जैसे कि आपने देखा होगा ये अनुदीप दुरीशेट्टी सर का जो ब्लॉग है रैंक वन, तो इन्होंने भी अपने मतलब जो साइट पे था तो उन्होंने जो लिखी हुई है old N C R T by R S Sharma, तो वो ये same India ancient past R S Sharma की एन सी आर टी की बात कर रहे हैं। तो रैंक वन, तो वो कह रहे हैं भी ये आपको ये वाली जो बुक है एंशिएंट हिस्ट्री के लिए पढ़नी है। तो कुछ लोग क्या कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं सर जी उपिंदर सिंह पढ़ ले, तो मेरा सिंपल है उनको, जो भी स्टूडेंट्स इतने कंफ्यूज होते हैं सोर्सेज में, तो मेरा उनको सिंपल एक सजेशन है, क्योंकि कुछ चीज़ें आपको किसी के एक्सपीरियंस से भी सीखनी चाहिए। तो मेरा एक्सपीरियंस यही कहता है मिनिमम सोर्सेज मैक्सिमम रिवीजन। अब देखिए आप उपिंदर सिंह बुक 700 पेज है, तो आप फिर क्या हो गए, फिर आप civil सर्वेंट तो बनोगे नहीं बनोगे वो तो नहीं पता, पर हिस्टोरियन बन जाओगे। तो हमें हिस्टोरियन नहीं बनना, हमें civil सर्वेंट बनना है, क्योंकि इसमें आपको पता है सिविल सर्विस का एक बेसिक फंडा होता है, you know something about everything not everything about something. ऐसा नहीं है हिस्ट्री का ही सब कुछ पता है, दूसरे सब्जेक्ट रह ही गए, क्योंकि टाइम लिमिटेड है ना। ऐसा नहीं है अभी अभी फाइव ईयर प्लान बना लेना है, पाँच वर्ष योजना बना के प्रेपरेशन करनी है, वो नहीं करना। भी दस बारह महीने की प्रेपरेशन करो और अपना अटैम्प्ट दो और आप पेपर क्रैक करो। तो मिनिमम सोर्स मैक्सिमम रिवीजन। तो मेरा ये सजेशन यही होगा, जो मेरा एक्सपीरियंस है, और जो अगर आप औरों भी देखोगे जिन्होंने UPSC को क्रैक किया है, तो सोर्स को एक ही रखिए, और बेस्ट सोर्स जो मुझे लगता है, क्योंकि मैंने आर एस शर्मा को पढ़ा है, तो बेस्ट सोर्स आर एस शर्मा है। बट अगर हमें कुछ लगा भी, जैसे सपोज करो भी कुछ चीज़ें आर एस शर्मा मिसिंग है, तो डोंट वरी। वैसे तो हम आर एस जब, जब ये लेक्चर सीरीज को हम कवर करेंगे, पूरा करेंगे, तो आर एस शर्मा को ही बेस लेके चलेंगे। बट सपोज करो कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा वैल्यू एडिशन करनी है from the N C R Ts, या फ्रॉम तमिलनाडु की बुक्स, तो कुछ भी होगा तो वो आपको इन्हीं पीपीटीज में मिल जाएगा। बट मोस्टली जो पीपीटीज होंगी, मोस्टली जो, जो लेक्चर सीरीज होगी आर एस शर्मा के सेंट्रिक ही होगी। बट स्टिल हम कोशिश करेंगे भी कुछ चीज़ें हों अगर भी जो लग रहा है हमें मिसिंग है तो हम इसी में अकोमोडेट करेंगे। तो मेरा कहने का मतलब सिंपल वर्ड्स में क्या है, भी आर एस भी आपकी एंशिएंट हिस्ट्री के लिए जो lecture series more than sufficient होगी, क्योंकि हम इसमें होलिस्टिकली चीज़ों को कवर करेंगे। तो अपिंदर सिंह को आप ऐसे भूल जाइए, क्योंकि ये पोस्ट ग्रेजुएशन सब्जेक्ट के लिए होती है, पोस्ट ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स के लिए होती है। तो मतलब ये जिन्होंने हिस्ट्री में आगे अपना एक करियर बनाने के लिए सोच रहे हैं तो उनके लिए। तो I hope या जिनका हिस्ट्री optional सब्जेक्ट है तो वो ये उनके लिए बुक है। तो I hope आपको भी सोर्स में जो कन्फ्यूजन है दूर हो गया होगा। तो बेस्ट जो है आप आर एस शर्मा को ही पढ़िए, इसको दो बार रिवीजन कीजिए, तीन बार रिवीजन कीजिए। और मैं एक चीज़ और बताता हूँ जो मैंने अभी आप देखोगे, जो जब लेक्चर्स इसमें आएंगे, मतलब हर एक चैप्टर पे एक लेक्चर बनाया मैंने, तो आपको क्या करना है सिंपल, इस लेक्चर सीरीज़ को कैसे यूटिलाइज करना है, आपने PPT डाउनलोड करनी है, आपने पहले लेक्चर देखना है। लेक्चर देखा आपने, इसको आर एस शर्मा में वो चैप्टर पढ़ा, जैसे फर्स्ट लेक्चर फर्स्ट चैप्टर पे बनेगा तो आपने वो चैप्टर पढ़ा, ठीक है। उसके अगर आप PPT देखोगे ना, वो समरी फॉर्म में है और बहुत ईजिली आप उसको फिर रिवाइज कर सकते हो। जो नोट्स होंगे वो ऑलरेडी समराइज करके हमने पीपीटीज में डाल रखे हैं। तो, तो हम इसको जो आर एस शर्मा का मेन सोर्स है और इसी के साथ साथ हम जो prelims और मेंस के क्वेश्चन है वो साथ साथ कवर करेंगे, जो भी दस सालों के हैं, मतलब दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक के सारे क्वेश्चन जो होंगे वो साथ साथ सब्जेक्ट के जो भी टॉपिक होगा उसके साथ साथ हम कवर करते जाएंगे, ताकि आपको लिंकेज करना ईजी हो। तो क्योंकि at the end of the day मुझे एस्पिरेंट्स को कंफ्यूज नहीं करना। यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल्स हैं जो कि कुछ भी वीडियोज़ बनाते रहते हैं, मुझे और एस्पिरेंट्स को और ज़्यादा कंफ्यूज कर देते हैं। मेरा सिर्फ यही पर्पज़ है भी मैं चैनल पे प्लेलिस्ट्स बना के रख दूँ हर एक सब्जेक्ट्स की, ताकि एक स्टूडेंट आए वो प्लेलिस्ट्स को देखे और अपना उसकी प्रेपरेशन कंप्लीट हो जाए। मुझे कंफ्यूज नहीं करना, तो इसलिए मैं इसको बहुत सिंपल रख रहा हूँ। सिंपल और क्वालिटी, क्वालिटी भी, मतलब मैं अपने लेक्चर्स को लेट बनाता हूँ लेकिन क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देता।
तो, तो इस लेक्चर्स में जो सारी पीपीटीज हैं वो मैंने बनाई हैं, सारी समरी जो मैंने खुद से बनाई है, सारे क्वेश्चंस को लिंकेज किया है ताकि आपको at the end of the day बहुत हेल्प हो सके। और जब हम ये पूरी लेक्चर सीरीज ख़त्म हो जाएगी तो मैं एक डॉक फाइल निकालूंगा जिसमें पूरे, पूरी आर एस शर्मा की समरी होगी, मतलब PPT के साथ साथ एक पीडीएफ फाइल भी दे दूंगा जब पूरी ये लेक्चर्स कवर हो जाएंगे। तो I hope जो आपको समझ आ गया होगा। तो अभी हम इसके देख लेते हैं जो आर एस शर्मा मैंने बताया, क्योंकि ये हमारी बेस रहेगी, इसी बुक को हम बेस बना के चलेंगे। तो इस बुक में 33 चैप्टर हैं, तो 33 इस सीरीज में लेक्चर होंगे, प्लस ये Introduction लेक्चर, तो टोटल 34 लेक्चर होंगे। लेकिन इसमें आपका जो एंशिएंट हिस्ट्री है वो हॉलिस्टिकली कवर होगी, मतलब you will find that we linkage कैसे कर सकें। तो मैं आपको जो इन चैप्टर्स का ओवरव्यू दे देता हूँ। तो फर्स्ट चैप्टर जो बुक का है वो बताता है भी जो एंशिएंट हिस्ट्री की सिग्निफिकेंस क्या है, क्योंकि आप कहोगे भी सर हमने तो कहावत सुनी थी भी जो कल की बातें हैं उसको भूलो, लेकिन ancient history as a civil servant आपको पढ़ना क्यों ज़रूरी है, तो आप उसकी रेलेवेंस को समझोगे। जैसे इसमें यूनिटी इन डाइवर्सिटी को किया हुआ है, तो आप एक और ब्यूटी देखिए, जैसे यूनिटी इन डाइवर्सिटी आपका सोशल इशू जो टॉप पे Syllabus है पेपर वन में सोशल इशू, उसका भी टॉपिक यूनिटी इन डाइवर्सिटी है। तो देखिए आपको मतलब एंशिएंट हिस्ट्री साथ साथ सोशल इश्यूज में भी आपको हेल्प करेगी। उसके बाद सेकंड चैप्टर क्या है, modern historians of ancient India. तो अब हिस्ट्री को स्टडी करना है तो हिस्ट्री को स्टडी करने के डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव थे, कॉलोनियल पर्सपेक्टिव, नेशनलिस्ट पर्सपेक्टिव, फिर कम्युनल अप्रोच थी। तो ये क्या थी, ये सेकंड चैप्टर में डिस्कस किया गया है। तो अब देखिए आपने हिस्ट्री को पढ़ना है, अब तीन, तीन हज़ार साल पुरानी बातें कर रहे हैं, पाँच हज़ार साल पुरानी बातें कर रहे हैं, तो वो हमें कैसे पता चली, हमें वो पाँच हज़ार साल पुरानी हिस्ट्री कैसे पता चली, तो उसका बताया भी क्या क्या सोर्सेज है उस हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट करने के, material remains, coins, inscriptions, literary resources, foreign accounts जो फॉरेन ट्रैवलर्स आए, विलेज स्टडी, नेचुरल साइंस। तो इनकी हिस्टोरिकल सेंस क्या है और कैसे हिस्ट्री को कंस्ट्रक्ट किया हुआ है, ये थर्ड चैप्टर में बताया है। फोर्थ चैप्टर में जोग्राफिकल सेटिंग भी, एक इंडिया की जो जोग्राफिकल सेटिंग ऐसी कैसी थी भी, और आपको पता है geography define your history, geography define your culture. तो वो जोग्राफिकल सेटिंग इंडिया क्या थी, कैसी थी, क्योंकि आप देखिए जो भी ग्रेट सिविलाइजेशंस हैं आप वो कहाँ पे हैं, ऑन the बैंक्स ऑफ रिवर्स, मतलब जो बड़े बड़े रिवर्स हैं उनके किनारे पे बड़ी बड़ी सिविलाइजेशन बनी है, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन है, इंडस रिवर। तो ज्योग्राफी जो आपको है बहुत ज़्यादा डिसाइडिंग फैक्टर होता है। तो ये फोर्थ चैप्टर में ज्योग्राफी की बात की है। फिफ्थ चैप्टर में इकोलॉजी एंड इन्वायरमेंट की बात की है, मतलब इकोलॉजी और इन्वायरमेंट ने जो ह्यूमन हिस्ट्री को कैसे इन्फ्लुएंस किया है। तो इकोलॉजी तो वैसे आपका एनवायरनमेंट का पार्ट भी है, लेकिन जहाँ पे जो एनवायरनमेंट को हम स्टडी कर रहे हैं तो वो डिफरेंट पर्सपेक्टिव से भी एंशिएंट हिस्ट्री को उसने कैसे इम्पैक्ट किया है। सिक्स्थ है आपका लिंग्विस्टिक बैकग्राउंड भी, मतलब जो उस टाइम थे लोग थे, डिफरेंट डिफरेंट रेसेस थी इंडिया में, एंशिएंट इंडिया में, तो वो उनकी लैंग्वेज, लैंग्वेज क्या थी, तो वो सिक्स चैप्टर में हॉलिस्टिकली कवर किया हुआ है। तो सेवन चैप्टर है human evolution, the old stone age. तो ह्यूमन इवॉल्व कैसे हुआ, जैसे तो मतलब ह्यूमन होमोसेपियन से पहले होमो ऑस्ट्रोलॉइड्स, तो जो डिफरेंट डिफरेंट जो थे भी ह्यूमन बींग्स कैसे जो थे वो एवोल्यूशन हुआ। उसके बाद नियोलिथिक एज आई, जिसको न्यू स्टोन एज बोलते हैं। तो इसमें क्या था, इसमें जो फर्स्ट फूड प्रोड्यूसर थे, क्योंकि पहले जो ह्यूमन बींग्स थे जो हंटर एंड गैदरर थे, हंटिंग करते थे, जंगल में रहते थे, गुफा में रहते थे। लेकिन बाद में नियोलिथिक एज में क्या हुआ, उन्होंने खेती करना शुरू किया, एक जगह पे सेटल होना शुरू किया। फिर चालकोलिथिक कल्चर आया, उसके बाद आपका हड़प्पन कल्चर आया, Harappan Indus valley civilization. Indus valley civilization के बाद आपके आर्यंस आए। आर्यंस जो एक बहुत बड़ा <laughs> इंडिया की हिस्ट्री में डिबेट है, अगर आपको टाइम लगे तो आप देखना, ये एक डिबेट है जो बहुत तगड़ा डिबेट है भी। आर्यंस एक दो थ्योरीज हैं, बहुत बड़ा डिबेट चलता है, क्योंकि मुझे भी इतना नहीं पता था, लेकिन जब मैं ये हिस्ट्री के लेक्चर्स बना रहा था तब मुझे समझ आया भी इंडिया में एक आइडियोलॉजिकल डिबेट चल रहा है। दो थ्योरीज हैं, आर्यन इन्वेजन थ्योरी और इंडिजीनियस आर्यन थ्योरी। तो आप अगर पढ़ोगे यू विल गेट इम्प्रेस्ड, मतलब क्या सही डिबेट चल रहा है इंडिया में, आर्यन इन्वेजन थ्योरी और इंडिजीनियस आर्यन थ्योरी। तो वो आर्यंस जो आए थे तो वो कहाँ से आए थे, ये सब इसमें लिखा हुआ है। तो ऋग्वेदा और लेटर वैदिक फेज, तो वैदिक पीरियड, लेटर वैदिक पीरियड, ये ट्वेल्थ और थर्टीन चैप्टर में डिस्कस किया हुआ है। फिर फोर्टीन चैप्टर में उन्होंने डिस्कस किया है जैनिज्म एंड बुद्धिज्म। तो आप देखिए अगर जैनिज्म बुद्धिज्म के जो आइडियाज़ हैं तो आप अगर देखा होगा तो teachings of social thinkers, Indian thinkers, जो कि आपका एथिक्स पेपर फोर में भी टॉपिक है, तो वो उसमें जो आपको हेल्प कर सकता है। भी जो आप टीचिंग्स देखोगे गौतम बुद्धा की या महावीर की, भगवान महावीर की, तो आपको वो चीज़ें एक उसमें भी लिखने में हेल्पफुल करेंगी। Fifteen chapter rise of Magadha, Magadha जो स्टेट थी उसका राइज कैसे हुआ, जो महाजनपद कैसे बने। तो फिर आपका ईरानियन मैकेडोनियन इन्वेजन्स, जो अलेक्जेंडर इन्वेजन हुआ था, तो मतलब कैसे सिकंदर ने पूरे जब पूरे वर्ल्ड पे कब्जा करा तो इंडिया में क्या उसका इम्पैक्ट पड़ा। फिर state structure and varna system in the age of Buddha, तो बुद्धा के टाइम पे जो स्टेट, स्टेट, स्टेट मतलब गवर्नमेंट की स्ट्रक्चर क्या थी, जो रिपब्लिकन एक्सपेरिमेंट था, जैसे कि हमने सुना होगा भी जो कहते हैं जब the phenomena of republic, republic वो कब आया, ड्यूरिंग फ्रेंच रेवोल्यूशन। भी फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद मनार्क को हटाया गया और बाद में एक republic as a republic establish किया गया। लेकिन आप देखिए यू विल गेट इम्प्रेस्ड, जो मॉडर्न पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं वो कह रहे हैं भी जो republic as a political concept है that is a recent phenomena after the French Revolution. लेकिन आप देखोगे भी हमारे इंडिया में एंशिएंट टाइम्स में आज से 2000 साल पहले, 2500 साल पहले भी रिपब्लिक्स पाए जाते थे। फिर उसके बाद हम बात करेंगे मौर्यन एज की, तो हम मौर्य के जो एज थी वो सब देखेंगे रूलर्स। तो उसके बाद सिग्निफिकेंस क्या था मौर्य रूल का, उसके साथ साथ हम उसके जो डिक्लाइन क्यों हुआ, फॉल क्यों हुआ, क्योंकि जब जब आप वाई क्वेश्चन पूछोगे कुछ भी चीज़ें हैं तो आपको अगर UPSC प्रेपरेशन में ध्यान देना है, क्वालिटेटिवली आपको करना है, तो आपका दिमाग हमेशा ऐसा चाहिए वाई, क्यों, मतलब जैसे इंडस वैली पढ़ रहे हो तो इंडस वैली का डिक्लाइन क्यों हुआ, आर्यंस क्यों आए, तो ये सब चीज़ें वाई बहुत इंपॉर्टेंट है। तो Central Asian contact and mutual impact, तो सेंट्रल एशिया जो कि हमारा अभी जिसके साथ हम इंडिया वाले एससीओ बना रहे हैं, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो जो सेंट्रल एशिया की बात कर रहे हैं तो उसका क्या इम्पैक्ट था, मतलब कैसे कॉन्टैक्ट हुआ, शाकास, पार्थियंस, कुशंस, तो ये सब चीज़ें, इंडो ग्रीक्स, ये सब चीज़ें आपको देखना है। ये ट्वेंटी चैप्टर में कवर किया हुआ है। फिर आगे ट्वेंटी फर्स्ट चैप्टर है सतवाहना फेज, इसकी बात कर रहे हैं। ट्वेंटी सेकेंड चैप्टर में अब डीप साउथ में चले जा रहे हैं, जो थ्री किंगडम बने थे अर्लियर किंगडम, तो उसकी बात हो रही है डीप साउथ में इंडिया के, तो उसकी हिस्ट्री की बात चल रही है। Crafts, commerce and urban growth, तो टू, टू हंड्रेड बी सी से टू फिफ्टी ए डी तक ये कैसे चीज़ें ग्रोथ हुई। उसके बाद गुप्ता एम्पायर की बात हुई, लाइफ इन गुप्ता एज की बात हो रही है ट्वेंटी फोर्थ ट्वेंटी फिफ्थ चैप्टर में। और अभी ट्वेंटी सिक्स चैप्टर में जो ईस्टर्न इंडिया है, उड़ीसा साइड, बंगाल साइड, तो जहाँ पे सिविलाइजेशन कैसे स्प्रेड हुई उसकी बात हो रही है। फिर हर्षवर्धन की बात हो रही है ट्वेंटी सेवन चैप्टर में।
और ट्वेंटी एट्थ में Brahmanization, rural expansion, peasant revolt in peninsula, तो ये सब चीज़ की बात हो रही है। पल्लवास, चालुक्यास, इसकी भी ये बात हो रही है, मतलब क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट था। उसके बाद ट्वेंटी नाइन चैप्टर में डेवलपमेंट इन फिलोसफी, भी एंशिएंट टाइम्स में जो फिलोसफी पे क्या डेवलपमेंट हुई, तो वो चीज़ें भी जहाँ पे हम बात करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट जो school of philosophical philosophy, school of philosophical school develop हुए इंडिया में, वो सब हम बातें करेंगे ट्वेंटी नाइन चैप्टर में। और ये चीज़ आपको एथिक्स पेपर फोर में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। जो इंडिया के थिंकर्स हैं उनकी क्या टीचिंग्स थी, तो वहाँ पे भी आप ये चीज़ें कोट कर सकते हो। तो thirty chapter cultural interaction with Asian countries, तो एशियन कंट्रीज़ के साथ जो कल्चरल इंटरेक्शन था वो क्या था, तो वो चीज़ भी आप थर्टी चैप्टर में देखोगे। अब थर्टी फर्स्ट में देखोगे, क्योंकि एंशिएंट हिस्ट्री को के बाद हमने जो करनी है वो मिडिएवल हिस्ट्री करनी है, तो हम देखेंगे भी ऐसा क्या हुआ जो एंशिएंट से मिडिएवल की तरफ ट्रांजिशन होने लगी, जो मतलब एक नया फेज शुरू हुआ जिसको मिडिएवल हिस्ट्री कह रहे हैं। तो ऐसा क्या था, क्या फैक्टर थे जो कि हमारी वो ट्रांजिशन स्टार्ट हुई टूवर्ड्स मिडिएवल हिस्ट्री। और उसका थर्टी सेकेंड चैप्टर जो होगा सीक्वेंस ऑफ सोशल चेंज, तो क्या क्या वो सीक्वेंस था सोशल चेंज का इस पूरे टाइम पीरियड में, मतलब टिल मेडिएवल, तो कैसे मतलब जो सोशल चेंज था वो क्या क्या हुआ, भी कैसे एक मोड ऑफ प्रोडक्शन चेंज हुआ, भी एक तरह का समराइज, वो चीज़ हम देखेंगे। और थर्टी थ्री में legacy in science and civilization, तो जो एंशिएंट हिस्ट्री हिस्टोरियंस का रोल क्या था मेडिसिन में, ज्योग्राफी में, art and culture, mathematics, science, ये सब भी हम चीज़ें देखेंगे, क्योंकि सम टाइम हो सकता है साइंस पे कोई ऐसे आ जाए तब आप उस पर लिख सकते हो, या आपसे पूछ सकते हैं जीएस पेपर वन में पूछ सकते हैं भी साइंस का क्या रोल था, या कुछ पूछ सकते हैं prelims में। तो ये थर्टी थर्ड चैप्टर। तो मोटा मोटा इसमें क्या है भी मतलब हम इस बुक को बेस लेके चलेंगे, और आप भी मैं कहूँगा ये बुक को बेस लेके चलिए, क्योंकि इस बुक में आप जो एंशिएंट हिस्ट्री के सारे आपके टॉपिक्स हैं वो पूरे हो जाएंगे, कवर हो जाएंगे। और अच्छी बात क्या है ना, अगर आप इस अप्रोच से चलोगे आपके पास एक सोर्स होगा, एक, एक सोर्स होगा, क्योंकि ना UPSC प्रेपरेशन में स्टूडेंट सोर्स ही नहीं वो कर पाते, वो एक एक के सोर्स कलेक्ट करते जाएंगे करते जाएंगे, तो वो कलेक्टर बनना होता है उन्होंने दूसरा, और कलेक्टर वो दूसरा बन जाते हैं, बुक्स कलेक्टर बन जाते हैं। आपको बुक्स कलेक्टर नहीं बनना, आपको कलेक्टर UPSC वाला कलेक्टर बनना है, civil सर्वेंट वाला कलेक्टर बनना है। तो इस अप्रोच की यही बेनिफिट है भी एक बुक है, बेस है, और उसको मैं पढ़ूँ, अच्छे से पढ़ूँ, तो बाकी जो भी वैल्यू एडिशन है वो हम साथ साथ कर रहे हैं। और इसी के साथ, इसी लेक्चर सीरीज के साथ, उसी टॉपिक के साथ हम साथ में साथ करंट अफेयर्स के साथ भी कॉन्टैक्ट जो कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। I hope आपको मेरा जो है एक विजन क्लियर हो गया होगा भी इस आपको जो ये लेक्चर सीरीज है कैसे यूटिलाइज करनी है।
तो थैंक यू क्लास। बाकी फिर भी कोई अगर आपको डाउट हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन पे लिख सकते हैं। तो अब हमारे जो इस लेक्चर के बाद 33 वीडियो और आएंगी और उसके साथ आपकी पूरी एंशिएंट हिस्ट्री हिस्ट, मतलब क्वालिटेटिवली एंड पूरी तरह कवर हो जाएगी। Thank you class.